नमस्कार, मैं हूं अतुल सिंघल। स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम Namo Impact में। दोस्तों, इस कार्यक्रम में हम सरकार की नीतियों की चर्चा करते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि सरकार की नीतियों का कितना लाभ वहाँ के लोगों को मिल रहा है। आज इस कार्यक्रम में हम चर्चा करेंगे असम सरकार की और हमारे साथ हैं असम के पर्यटन मंत्री जयंत मल्ला बरुआ जी। बरुआ जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
ये बताइएगा कि टूरिज्म प्रमोशन के लिए क्या योजनाएं आपके पास हैं?
देखिए, हम आज कुछ सालों से हम लोग टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए बहुत कुछ कर रहा हूँ। रिसेंटली हम लोग एक नया सिद्धांत लिया हूँ कैबिनेट में, असम का टूरिज्म रिलेटेड जितना आ, वो काम है सबको हम एज इंडस्ट्री डिक्लेयर किया हूँ। तो इसका ये एक बहुत बड़ा निर्णय था। कुछ दिन पहले हमारा कैबिनेट ने डिसीजन लिया था, टूरिज्म रिलेटेड जितना भी काम होगा सब एज इंडस्ट्री उसका मान्यता रखेंगे। तो इसका थ्रू असम में टूरिज्म सेक्टर में इन्वेस्टमेंट बढ़ाएंगे और इन्वेस्टमेंट का साथ साथ में जो टूरिज्म सेक्टर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं उसका इंडस्ट्री का जो इंसेंटिव, इंडस्ट्री का जो फैसिलिटीज़, इंडस्ट्रीज का जो सब्सिडी वगैरह मिलता है पूरा मिलेंगे। ऐसे पहले सिर्फ three star and above hotel का ये फैसिलिटी था, बाकी टूरिज्म सेक्टर में नहीं था। अभी कोई छोटा मोटा टूर ऑपरेटर हो या तो रोपवे बनाने वाला हो या तो एम्यूजमेंट पार्क बनाने वाला हो, वाटर पार्क बनाने वाला, जो भी टूरिज्म रिलेटेड सेक्टर में वो इन्वेस्ट करेंगे उसको एज इंडस्ट्री डिक्लेयर हम लोग किया हो तो उसका ये फैसिलिटी का ये इंसेंटिव, ये सब्सिडी वगैरह सब मिलेंगे टूरिज्म वो इंडस्ट्री होने का बाद। दूसरा बात ये है, हम लोगों ने आ, कोशिश कर रहा हूँ जो टूरिज्म को कैसे आ, और ज़्यादा प्रमोट कर सके, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर ज़्यादा बनाने के लिए गवर्नमेंट सेक्टर में भी हम लोग बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना शुरू किया है, कंप्लीट भी हो गया है। स्वदेश दर्शन का थ्रू हम लोग का सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी बहुत आ, पैसा दिया था, वो लोग का भी वो इंफ्रास्ट्रक्चर भी धीरे धीरे हो रहा है। और हम लोग रिलीजियस टूरिज्म में माँ कामाख्या का इंफ्रास्ट्रक्चर पूरा, जैसे काशी विश्वनाथ में ऐसे बहुत सारे लार्ज स्केल में काम हुआ है, कॉरिडोर बना है, ये सब हम लोग धीरे धीरे काम शुरू कर रहे हैं।
जयंत जी, जब हम टूरिज्म की बात करते हैं असम में तो कुल मिलाकर एक काजीरंगा लोगों के जहन में आता है और अगर रिलीजियस आप बात करते हैं तो कामाख्या में आता है। जब नॉर्थ ईस्ट की बात करते हैं हम तो लोग सबसे पहले शिलोंग जाना पसंद करते हैं, चेरापूंजी जाना पसंद करते हैं। मैंने ये देखा है कि असम के अंदर बहुत सारे ऐसे प्लेसेस हैं जहां जाया जा सकता है, लेकिन उसके बारे में जो एक नॉर्थ का या कॉमन टूरिस्ट है उसको जानकारी नहीं है।
आ, पहले ऐसा था, बहुत सारे कनेक्टिविटी का प्रॉब्लम था, कम्युनिकेशन का प्रॉब्लम था, तो इसीलिए लोगों का जानकारी कमती था। लेकिन आज सबका जानकारी है असम में कहाँ कहाँ क्या नेचुरल अच्छा डेस्टिनेशन है, कहाँ हिल हिल स्टेशन है, सब पता है। लेकिन लोगों का अभी भी कनेक्टिविटी का जो कम्युनिकेशन का जितना डेवलप होना चाहिए और ज़्यादा करना पड़ा। और उसका अलावा सबसे बड़ा टूरिस्ट के लिए ये होता है माहौल, जो टूरिस्ट फ्रेंडली एनवायरनमेंट। पहले असम या नॉर्थ ईस्ट में बहुत सारे ये सब इंसर्जेंसी प्रॉब्लम या तो अलग-अलग प्रॉब्लम बहुत सारे था। अभी आ, हमारा केंद्र सरकार और राज्य सरकार का स्ट्रॉन्ग स्टेप का कारण ऐसा कोई भी इंसर्जेंसी प्रॉब्लम, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अभी शांति का माहौल है, एक टूरिस्ट फ्रेंडली एनवायरनमेंट है। काजीरंगा हो या माना हो या एकदम इंटीरियर जगह भी हो, कहीं भी आ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बहुत अच्छा टूरिस्ट फ्रेंडली एनवायरनमेंट शुरू हुआ है और इस एनवायरनमेंट ही सबसे ज़्यादा टूरिज्म पोटेंशियल है और सबसे ज़्यादा टूरिज्म को आगे ले जाएगा यही एनवायरनमेंट।
कितना, कितना ग्रोथ आप देख रहे हैं अभी, क्या पोजीशन है और कितने टूरिस्ट आते हैं ईयरली और आप क्या उसमें टारगेट लेके चल रहे हैं?
देखिए, लास्ट कोविड से पहले, कोविड का पहला साल में हम लोग अराउंड 60 लाख का डोमेस्टिक टूरिस्ट एंड 42,000 का इंटरनेशनल टूरिस्ट था। तो इस साल जो माहौल है, अभी आप जाइए का, काजीरंगा बोले, मानास या तो कोई भी टूरिस्ट डेस्टिनेशन में कोई भी होटल खाली नहीं है। लास्ट ऑल जो रिकॉर्ड है इस, इस साल ब्रेक हो जाएगा। तो उसका थ्रू हम उसका ये हम बोल सकता हूँ जो लास्ट जो 60 लाख का डोमेस्टिक टूरिस्ट का था और 42,000 का इंटरनेशनल टूरिस्ट का था, ये तो इस बार आराम से क्रॉस करके जाएंगे और बहुत ज़्यादा प्रोस्पेक्ट हम लोग कर रहा हूँ जो अच्छा टूरिस्ट इनफ्लो अभी आएगा।
इसके अलावा जैसे शिवसागर है या माजुली है, इसके अलावा टी बागान है काफ़ी सारे, वो भी एक अच्छे टूरिस्ट डेस्टिनेशन के रूप में डेवलप हो सकते हैं।
देखिए, हम लोग टी टूरिज्म को ज़्यादा प्रमोट कर रहा हूँ, इसलिए इस साल हम लोग फिफ्टी टूरिस्ट टी गार्डन को, जो हेरिटेज गार्डन बांगलोज है, जिसका हेरिटेज गार्डन है, बहुत पुराना गार्डन, उसका बांगलोज है, या तो कोई इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए हम लोग आ, वो लोग को फिफ्टी करोड़ का इस बार बजट में रखा हो, जो ट्वेंटी फाइव ऐसा उसको हम दो करोड़ रुपया तक हम लोग सब्सिडी देंगे और वो लोग खुद दो करोड़ रुपया फिफ्टी परसेंट तक सब्सिडी देंगे और दो करोड़ रुपया इन्वेस्ट करके टूरिज्म इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे हेरिटेज बांगलो वगैरह ये गार्डन में डेवलप करके टी टूरिज्म सेक्टर में, तो ये भी ये स्कीम लेने का बाद टी गार्डन में बहुत सारे नया काम शुरू हुआ है और मेरा आशा है कि ये टी गार्डन में जो टी टूरिज्म है वो बहुत ज़्यादा प्रमोट हो जाएंगे। और अभी धीरे धीरे बहुत सारे लोग आना शुरू हुआ है, बांगलों में रहना शुरू हुआ है। अभी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का साथ भी हम लोग एक काम कर रहे हैं, जो फॉरेस्ट का जो बांगलोज है ये कैसे कॉमन लोगों के लिए हो सकता है, कॉमन लोग वहाँ जाके रह सकता है।
क्योंकि बहुत अच्छा लोकेशन में ये सब बंगलोज है। तो उसी ऊपर भी हम लोग forest department and tourism department काम कर रहा हूँ। तो मेरा हिसाब से धीरे धीरे ये आ, जो नेचुरल टूरिज्म डेस्टिनेशन जो जो अनएक्सप्लोर्ड डेस्टिनेशन है या तो कहीं कहीं लेजर नोन डेस्टिनेशन है, ये सब धीरे धीरे आगे आ रहा है।
जो आपने लाचित जयंती मनाई थी उसका किस तरीके से आपको लगता है कि फ़ायदा हुआ है आसाम को?
देखिए, लाचित जयंती का टूरिज्म का तो फायदा होगा, ये एक अलग बात है कि, लेकिन लाचित बरफुकन का जयंती का ये बात था कि महावीर लाचित बरफुकन को पूरा दुनिया में प्रसार करने के लिए या तो नेशनल प्लेटफॉर्म में उसको प्रसार करने के लिए हम लोग ये काम किया था। और सबसे बड़ा बात है, आप आज हिस्ट्री देखेंगे, छत्रपति शिवाजी जैसा लाचित बरफुकन भी था, लेकिन नॉर्थ ईस्ट का जो कनेक्टिविटी, नॉर्थ ईस्ट का जो पब्लिसिटी होना चाहिए था, उसी का चक्कर में हम लोग इतना सालों से ये नहीं हो सका। तो आज नॉर्थ ईस्ट का माहौल बहुत अच्छा है। तो केंद्र सरकार ने मोदी जी आने का बाद ऐसा माहौल हो गया जो हर मंत्री को पंद्रह दिन में एक दिन नॉर्थ ईस्ट जाना है। दिन नॉर्थ ईस्ट दिल्ली और गुवाहाटी का जो डिस्टेंस है ख़त्म हो गया है। तो इसलिए हम सोचा है इसी ये एक सबसे बड़ा सुनहरा ये है, तो उसको हम क्यों काम में ना लगे, तो इसीलिए हम लोग ये किया था और उसका बहुत बड़ा फ्रूटफुल हमको मिलेंगे।
बहुत सही, लेकिन आपने बीच में माहौल की बात की, इंसर्जेंसी की बात की कि लोगों के मन में फिर भी कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत डर भी है। आप क्या मैसेज देना चाहेंगे पूरे देश के लोगों को?
देखिए, आज तक असम में कोई भी टूरिस्ट का ऊपर कोई भी हमला नहीं हुआ है, कोई रिकॉर्ड ही नहीं है। आप ऐसा भी है, कश्मीर में भी देखेंगे, दिल्ली में भी देखेंगे, अलग-अलग बहुत ज़्यादा टूरिस्ट डेस्टिनेशन में देखेंगे, लेकिन आज तक असम में कोई भी टूरिस्ट को कोई भी इंसिडेंट नहीं दिखा है। तो ऐसा एक्चुअली ये एक आप प्रसार भी बोल सकता है, या तो लोगों का मन में नॉर्थ ईस्ट थोड़ा डिस्टेंस पे था इसलिए थोड़ा लोगों का मन में है, लेकिन असम में कोई ऐसा माहौल ही नहीं है, कभी भी कोई टूरिस्ट ने कहीं वहाँ जाके कोई प्रॉब्लम नहीं, नहीं गिरा है। तो हमारा ये, ये है जो लोगों को अभी बताना ज़रूरी है, तो हम लोग थ्रू पब्लिसिटी हुए काम कर रहा हूँ। और बहुत सारे जैसे बहुत सारे डेवलप कंट्री का वो लोग का स्टेट एडवाइजरी में या तो स्टेट वेब, वेबसाइट में बहुत सारे निगेटिव बात लिखा हुआ है, पहले ऐसा बात था तो लिख के रखा है, तो ये, ये सब भी हटाने के लिए हम लोग एम्बेसी का साथ में बातचीत कर रहा हूँ। और मेरा हिसाब से लगेगा कि ये सब जब हट जाएंगे तब सब लोगों को पता चल जाएगा आसाम कितना शांतिपूर्ण जगह है, वहाँ जाके शांति से आप पूरा एंजॉय कर सकते हैं, आराम से नेचुरल जो टूरिस्ट डेस्टिनेशन सब देख के आ सकते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं।
जयंत मल्ला बरुआ जो आसाम के पर्यटन मंत्री हैं, उन्होंने बताया कि किस प्रकार से वहाँ पर पर्यटन को उद्योग का दर्जा देने की बात चल रही है और साथ में एक टी टूरिज्म यानी चाय के जो बड़े बड़े बागान हैं उसको भी डेवलप किया जाएगा। हम आपसे अपील करेंगे कि आप अगर आसाम जाएं तो काजीरंगा और माता कामाख्या के दर्शनों के अलावा टी टूरिज्म का भी आप आनंद ले सकते हैं। कैमरा पर्सन वीरेंद्र मिश्रा के साथ अतुल सिंघल, दिल्ली।